नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका neha Educator चैनल में। तो अभी लगातार हम 50-50 प्रश्नों का जो सेट कर रहे हैं लाइब्रेरी साइंस से रिलेटेड, तो अभी आज ये तीसरा है। इससे पहले के जो दो वीडियो आ चुके हैं उसका लिंक आपको आई बटन पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये प्रश्नों को करें उससे पहले मैं कुछ बता दूं, हालांकि हमें पॉइंट टू पॉइंट बात करनी है, ज़्यादा समय हम इस वीडियो में नहीं लगाएंगे, बट ये ज़रूरी है। तो जैसा कि मैंने बताया कि ये आपके प्रश्न जो है लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड की परीक्षाओं के नहीं है, ये आपको पता है। आरपीएससी के हैं तो आ, ये भी क्लियर है कि इसका सिलेबस आपके से थोड़ा सा अलग होगा। दो से तीन प्रश्न आपके इस पेपर में जो हम पचास प्रश्न कर सकते हैं करेंगे, उनको आप आउट ऑफ सिलेबस माने, अगर आपको नहीं आते तो उनको आप छोड़ दीजिए। आप अपनी जो तैयारी आपकी चल रही है उसको रिलेट करके कोई भी अगर प्रश्न नहीं आता है तो उस पर आप ज़्यादा फोकस ना करें। जो आपने पढ़ा है वो नहीं आ रहा है तो आप उसको ज़रूर कीजिए, और जो नहीं पढ़ा सिलेबस में नहीं है तो उसको आप छोड़ दीजिए। और बाकी दो से तीन ही आएंगे, बाकी बिल्कुल भी एकदम सेम आपका बहुत ही इजी तरीके का पेपर है आरपीएससी का, क्योंकि ये पुराना पेपर है तो आप अभी के टाइम में थोड़ा कंपेयर कर सकते हैं। और ये आपके पचास प्रश्न रहेंगे, आपका जो भी स्कोर रहे वो आप शेयर कर सकते हैं। पीडीएफ आपको पूरे पेपर की जो है टेलीग्राम पर अपलोड कर दी जाएगी। तो सबसे पहला प्रश्न इसमें है, हाइपर टेक्स्ट शब्द को किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो ये प्रतिपादित किया गया था टेड नेल्सन द्वारा। तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, impact factor is devised by, तो अभिकल्पना किसके द्वारा दी गई थी इम्पैक्ट फैक्टर की? तो ये दी गई थी यूजिन गारफील्ड द्वारा। नेक्स्ट है, पुस्तक वर्गीकरण के लिए साहित्यिक वारंट पद किसने प्रतिपादित किया था? तो आप देख सकते हैं कि प्रश्न बहुत ही इजी तरीके के आ चुके आ रहे हैं। डी ट्रिपल एस बी में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको फोकस करना है कि अगर प्रश्न आपको कहीं भी लाइब्रेरी साइंस से दिखाई दे रहे हैं तो आप उनको ज़रूर सॉल्व कीजिए। तो इसमें जो इसका राइट आंसर क्या होगा, साहित्यिक वारंट पद को जो प्रतिपादित किया है वो किया आपके विनबर्न ह्यूम ने। अगला प्रश्न जो है आप यहाँ पर इंग्लिश में देख सकते हैं और फिर है हिंदी में। भारत में पुस्तकालय एवं सूचना नीति का राष्ट्रीय स्तर पर अनुप्रयोग किसके द्वारा किया गया? राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी अलर्टिंग सेवा नहीं है? तो उसमें कौन सी अलर्ट अलर्टिंग की सेवा नहीं है? तो इसमें अभी हमने एक वीडियो किया था जिसमें आपको जो है जो लाइब्रेरी साइंस लाइब्रेरी की जो सर्विसेज है उसमें आपने देखा था। तो इसमें आपकी अलर्टिंग को जो सर्विसेज में से है, जैसे सी एस आपकी एस डी आई है, इलेक्ट्रॉनिक क्लिपिंग सर्विस है, लेकिन आपकी अगर हम बात करें जो डिज़ायरेबल सर्विस एक प्रकार की हम कह सकते हैं डॉक्यूमेंट डिलीवरी सर्विस, तो ये आपकी अलर्टिंग सर्विस नहीं है। तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, research in progress database in India, तो आई थिंक रिसर्च आपका टॉपिक नहीं होगा इसमें, तो फिर भी इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, शोध गंगोत्री डेटाबेस है आपका शोध गंगोत्री, तो उसको आप ध्यान रख सकते हैं। अच्छा प्रश्न है फिर भी। किस वर्गीकरण पद्धति में विशेष सहायक क्रियाएं स्थानीय रूप से पुनरावर्ती विशेषताएं इंगित करती है? तो वो है आपकी यूडीसी, यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन। अगला प्रश्न है, अभिधारणा है, तो अभिधारणा क्या है? तो अभिधारणा होती है किसी बात की संभावना का स्वयं प्रमाणित कथन। भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथालय मिशन किस वर्ष में स्थापित हुआ? तो यह तो 2012 में। McGraw Hill encyclopedia of science and technology का ऑनलाइन संस्करण है, तो वो है आपका एक्सेस साइंस। अगला प्रश्न है, सूचना अंतरण शब्द किसने प्रतिपादित किया? इंफॉर्मेशन ट्रांसफर जो टर्म है वो किसके द्वारा जो है प्रतिपादित की गई? तो बिस्मैन। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची दो भागों में क्रमबद्ध की गई, सामान्य प्रकाशन और डैश प्रकाशन। तो सामान्य प्रकाशन है, एक आपका इलेक्ट्रॉनिक प्रकाशन हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, यूनिसिस्ट स्थापना करने के लिए यूनेस्को ने किस एजेंसी के साथ सहयोग किया? तो वो है आई की आई सी एस यू। इनमें से कौन से प्रलेख प्राथमिक स्रोत नहीं है? प्राथमिक स्रोत को लेकर के जो ऑथेंटिक डेटा आप ले सकते हैं, इसके लिए मैंने स्पेसिफिक वीडियो बना रखा है, तो उसमें आप देख सकते हैं। तो वो है आपकी रेफरेंस बुक्स। तो रेफरेंस बुक्स आपकी किस में आ जाएगी? सेकेंडरी सोर्सेज में। अगला आपका इफ्ला का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नीदरलैंड के हैग में स्थित है। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ब्लॉग क्या है? तो ब्लॉग है एक, तो ब्लॉग हो जाएगा आपका इंटरनेट पत्रिका।
इंटरनेट जर्नल कह सकते हैं ब्लॉग को। Identify the chronological order of the following catalogue codes. तो सबसे पहला यहाँ पर है ए सी आर टू। तो इसके बारे में हम जानते हैं, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है वो आप ध्यान रखें, जो कि होती है आपकी एंग्लो अमेरिकन कैटलॉगिंग रूल्स। तो आगे टू दिया गया है, मतलब सेकंड एडिशन की बात की गई है। पहले की अगर हम बात करें तो 1967 और दूसरा एडिशन आपका था 1978। तो अभी हम 1978 को ध्यान में रख के करेंगे क्योंकि ए सी आर टू दिया गया है। नेक्स्ट आपका triple C classify catalogue code, तो इसका ये संबंधित है 1934 से। अगला है A A code, Anglo American code, तो ये आपका संबंधित है 1908 से। फिर है आपका A L A code, American library association code जो है आपका ये किससे संबंधित है, ये आपका है 1939 से। अब इसके अकॉर्डिंग आप जो है मिलान करके देख सकते हैं इनका सीक्वेंस क्या होगा। सबसे पहले आपको सी जो है सबसे पहले चाहिए, तो दो ऑप्शन में यहाँ पर दिखाई दे रहा है और अंत में आपको ए ऑप्शन चाहिए। तो यहाँ पर आपका एक ही ऑप्शन बनता है जो कि आपका है थर्ड ऑप्शन। अगला प्रश्न है E R I C is sponsored by, E R I C किसके द्वारा प्रायोजित किया जाता है? तो ई आर आई सी क्या है आपका, एजुकेशन रिसोर्सेज इंफॉर्मेशन सेंटर, और ये आपका जो है प्रायोजित जो किया जाता है department of health education and welfare, जो आपकी गवर्नमेंट है वो भी यूएसए की, तो इसको आप ध्यान रखें, department of health education and welfare USA government, government of USA. तो यहाँ पर जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है web impact factor is developed by, तो वेब इम्पैक्ट फैक्टर किसके द्वारा विकसित जो है किया गया है? पी इंगवरसेन द्वारा किया गया है। डबलिन कोर क्या है? तो ये आपका मेटा डेटा स्टैंडर्ड है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किसके द्वारा संचार के मॉडल निरूपित किए गए? सैनन और वीवर द्वारा। एफडीआई पर भारत सरकार के मत के बारे में सूचना निम्नलिखित में से मिल सकती है, तो ये मिलेगी आपको एशियन रिकॉर्डर द्वारा। अगला प्रश्न है आईएसओ 9000 स्टैंडर्ड डिनोट्स द, तो क्या इंगित करता है? तो ये करता है किसी उत्पाद या सेवा का प्रदत्त मानक या अपेक्षाओं समूह के अनुसार एक रूपेण पुष्टिकरण।
अगला प्रश्न है, which national agency in India is assigning the I S S? तो ये करती है N I S C A I R. अगला है, जिफ सिद्धांत निम्नलिखित में से संबंधित है। एक लेख विवरण में शब्दों की पुनरावृत्ति के लिए। वैज्ञानिक विधि चक्र अध्ययन करता है spiral of scientific method studies. तो ये करता है आपका विषय की संरचना। यूनिसिस्ट है विश्व विज्ञान सूचना कार्यक्रम। किसने परिभाषित किया है कि संदर्भ सेवा पाठक तथा उसके प्रलेख के मध्य निजी रूप में संबंध स्थापित करने की प्रक्रिया है? तो ये परिभाषित किया है डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने। अगला प्रश्न है, यूनिवर्सिटीज हैंडबुक भारत निम्न निम्नलिखित के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज, भारतीय विश्वविद्यालय संघ। Social science citation index is published by, तो ये की जाती है institute for scientific information Philadelphia. किसके द्वारा परिभाषित किया गया है कि पुस्तकालय वर्गीकरण किसी पुस्तक के विशिष्ट विषय के नाम को क्रम सूचक अंकों की अधिमान्य कृत्रिम भाषा में अनुवाद करना है? तो ये परिभाषित किया है डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने। विषयों के बनने की एक प्रणाली परतीकरण के द्वारा किस प्रकार के विषय का निर्माण होता है? कंपाउंड सब्जेक्ट का, संयुक्त विषय का। अगला है वर्गीकरण सिद्धांत में सिद्धा जो है सिद्धांत का वर्णन करने हेतु प्रथमतः उपसूत्र पद का उपयोग किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया था डब्ल्यू सी बी सेयर्स द्वारा। अगला प्रश्न है, द्विबिंदु वर्गीकरण के छठवें संशोधित संस्करण के मुख्य वर्ग और साहित्य पी थ्री निम्नलिखित में से किसे दर्शाता है? तो ऑथर पक्ष को दर्शाता है, लेखक पक्ष को।
द्विबिंदु वर्गीकरण में छठवें संशोधित संस्करण के अनुसार छह सौ चौवन ईस्वी हेतु वर्गांक होगा, तो ये होगा डी छह सौ चौवन। अभी कथन दिया गया है इन्फ्लिबनेट केंद्र द्वारा केंद्र के द्वारा भारत में सभी प्रकार के पुस्तकालयों को प्रलेख प्रदान सेवा की जाती है। कारण है आधुनिक प्रौद्योगिकी की आ, ने वांछित प्रलेखों का इलेक्ट्रॉनिक रूपांतरण संभव कर दिया है। तो इसमें आपका ए गलत है, परंतु जो क है वो आपका सही है। अगला प्रश्न है information national information centre for food science and technology कहाँ स्थित है? मैसूर में। ट्रिपल सी में विषय विश्लेषणात्मक प्रविष्टि को निम्नलिखित में से किससे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है सीआरई से। अगला प्रश्न है, शीर्षक पृष्ठ पर मात्र संपादक का ही नाम होने की स्थिति में एसीआर टू के अनुसार मुख्य प्रविष्टि बनेगी पुस्तक के शीर्षक से। India who is who is published by Info publication New Delhi. एक पुस्तकालय द्वारा पुनः प्रक्रिया हेतु कार्यशील संग्रह को पहचानने की युक्ति है, तो आपका निर्धारितता का उपसूत्र, तो ये आपका निर्धारितता का उपसूत्र। अगला प्रश्न है, इन्फ्रोज एक महत्वपूर्ण अध्ययन है जिसको प्राय निम्नलिखित से उद्धृत किया जाता है, तो आपका सर्वे सर्च। विषय वर्गीकरण को प्रारंभिक रूप से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? जेडी ब्राउन द्वारा। साइंस साइटेशन इंडेक्स का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये थॉमस रूटर्स द्वारा किया जाता है, फर्स्ट ऑप्शन। अगला प्रश्न है, साइटेशन किसकी ऑनलाइन होस्ट सेवा है? तो American institute institute of physics.
इन जर्नल्स के पुराने खंडों हेतु पहुंच को कहते हैं परपेचुअल एक्सेस, परपेचुअल पहुंच। सेगमेंटेशन इज एसोसिएटेड विद, परिखंडीकरण किससे संबंधित है? मार्केट सर्वे रिपोर्ट से, बाजार सर्वेक्षण रिपोर्ट से संबंधित है। Identify the odd one out, तो इनमें से कौन सा जो है विषम है वो आपको चुनना है। वो आपका ई एस पी एन। तो यहाँ पर ये आपके तीनों ही है वो स्टैंडर्ड से जुड़े हुए हैं, इसलिए ये तीनों अलग हैं। और जो ई एस पी एन है वो आपका कह सकते हैं अमेरिकन एक स्पोर्ट्स चैनल का नाम भी है एक, लेकिन ये जो तीनों है आपका स्टैंडर्ड से जुड़े हुए हैं। जैसे आपका ए एन एस आई क्या है आपका, तो इसको आप ज़रूर ध्यान रखें, तीनों के नाम ही कई बार जो है पूछे जाते हैं। तो ये आपका है American national standard institute institution, या नेक्स्ट आपका बी आई एस जो है आपका, जो कि आपका काफ़ी बार पूछा भी गया है, तो आपका है bureau of Indian standards. B S I आपका है ब्रिटिश स्टैंडर्ड्स इंस्टीट्यूट। तो ये तीनों आपका स्टैंडर्ड से रिलेटेड है। चौथा आपका अलग था, इसलिए जो है ये हमने जो है विषम चुना है, तो इन तीनों को भी आप ध्यान रखें। तो ई एस पी एन के बारे में हमें अभी बात की है। ई एस पी एन जो है आपका एक स्पोर्ट्स चैनल है अमेरिका का। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, तो इनके अकॉर्डिंग आपको जो है इनका ओरिजिन ईयर जो है उसके अकॉर्डिंग बताना है, ओरिजिन ईयर ईयर के अकॉर्डिंग। तो ये सारे आपके दिए गए हैं। पहला आपका Indian national bibliography, British national bibliography, cumulative book index और बुक बुक्स इन प्रिंट। तो यहाँ पर जो ये बुक है बुक्स इन प्रिंट, तो इसको आप ध्यान रखें, ये बुक जिनकी है रिचर्ड रोजर्स बोकर की है, तो इनके ऑथर का आप ध्यान रख सकते हैं इस बुक का। और ये जो आपकी पब्लिश जो हुई थी 1948 में हुई थी, ठीक है, क्योंकि ओरिजिन के अकॉर्डिंग हमें देखना है, तभी इसको हम क्रोनोलॉजिकल इनका जो ऑर्डर होगा उसके अकॉर्डिंग बना पाएंगे। फिर है आपका I N B, Indian national bibliography, तो ये संबंधित है आपके 1958 से। फिर आपका B I B, British national, sorry B N B, B I B क्या, ब्रिटिश नेशनल बिब्लियोग्राफी जो कि आपके है 1949 से। अगला आपका है क्यूमुलेटिव बुक इंडेक्स, जो कि इसमें जो फर्स्ट पब्लिक पब्लिश जो हुई थी ये, ये इससे संबंधित है 1898 से।
तो सबसे पहले आपकी कौन सी हो जाएगी? सी जो है आपको सबसे पहले यहाँ पर आना चाहिए। तो इसमें आपका कौन से ऑप्शन में आ रहा है? तो फोर्थ ऑप्शन में आ रहा है। बाकी इन डेट्स को लेकर के कोई भी क्वेरी हो तो आप बता सकते हैं। अगला प्रश्न है या फिर आपका इसका आज के टेस्ट का अंतिम प्रश्न जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, किसके मूल्यांकन में रिकॉल एवं प्रिसिशन अनुपातों का उपयोग किया जाता है? तो इंफॉर्मेशन रिट्राइवल के लिए सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तो आज के इस पेपर में आपके 50 प्रश्न रहे थे। कुछ प्रश्न आपके होंगे कि जो आपको नहीं पता होंगे, आपने नहीं पढ़े होंगे या फिर आउट ऑफ सिलेबस होंगे, तो आप उनको इग्नोर कीजिएगा। बाकी जो आपके काम के हैं आप उनको ज़रूर जो है प्रैक्टिस में लाइएगा, उनको आप रिवाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको जो पढ़े हुए हैं आपके सिलेबस में है वो अगर आपको नहीं आ रहे हैं तो आपको उन पर काम करना है। जो आपने नहीं पढ़े हैं, सिलेबस में नहीं है, उन पर आपको काम नहीं करना है, क्योंकि ये जो आपके पेपर्स हैं वो आपके ओल्ड पेपर्स कर सकते हैं, आपके जो पूर्व परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को लेकर के। तो लाइब्रेरी साइंस के अगर आपको इंडिया का कहीं का भी पेपर मिलता है तो आपको आपकी यह है कि उन पेपर्स को आपको सॉल्व करना है, चाहे आपका KVS का हो, NVS का हो, चाहे आपका DSSSB का हो, चाहे RPSC, सभी के पेपर्स आपको सॉल्व करने हैं। क्योंकि एक जो चीज़ सब में कॉमन है वो आपकी लाइब्रेरी साइंस, पुस्तकालय विज्ञान जो संबंधित है, तो सारी चीज़ें नहीं होकर के कुछ टॉपिक्स को अगर हम छोड़ दें, बाकी तो आपका सबका सेम ही है, तो उस चीज़ को आप ध्यान रखें। बाकी इस पेपर में आपका जो भी स्कोर रहा वो आप ज़रूर शेयर कीजिए। इससे पहले जो आपके 100 प्रश्न आपको मिल, आ, मिल चुके हैं उनको आप देख सकते हैं पिछले वीडियो में। इसका जैसे ये आपका कौन से नंबर का ये वीडियो है वो यहाँ पर हैशटैग 52 नंबर का है, तो 50 और 51 नंबर का जो वीडियो है आप इससे पहले देख पाएंगे। प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी rajasthan GK से संबंधित जो वीडियोस चल रहे हैं उनको भी आप देख सकते हैं। और कोई भी क्वेरी हो और स्टडी मटेरियल से रिलेटेड, पीडीएफ से रिलेटेड आपको टेलीग्राम पर ही जो है आप इजीली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you for watching. आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी आपकी जो ये सीरीज है वो आपकी चलती रहेगी, आपको ऐसे ही क्वेश्चन जो है प्रैक्टिस के लिए मिलते रहेंगे। So thank you.